नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। आज हम बात करेंगे Samsung A42 5G के कॉल रिकॉर्डिंग सेटिंग के बारे में। बेसिकली मैं आप लोगों को दो तरीके से बताने वाला हूँ कि आप लोग किस टाइप से कॉल रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। फर्स्ट तरीका हो गया ऑटोमेटिक तरीका और सेकंड तरीका हो गया मैनुअल तरीका। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं, वीडियो के साथ आप लोग बने रहे। सो सबसे पहले हम बात करते हैं ऑटोमेटिक तरीके के बारे में। इसमें आप लोग अपने फ़ोन में फ़ोन मैनेजर ओपन करिए, थ्री डॉट्स पे क्लिक कर देना, सेटिंग में क्लिक कर देना, थर्ड ऑप्शन मिल जाता है हमें रिकॉर्डिंग कॉल्स का, इस पर क्लिक कर देना आप लोग को। फर्स्ट ऑप्शन रहता है नोटिफिकेशन का, receive notification after call are recorded. इसमें बेसिकली होगा क्या कि अगर आप लोग इस नोटिफिकेशन को ऑन कर देते हैं तो अगले वाले को नोटिफिकेशन चले जाएगा कि भाई आप कॉल रिकॉर्डिंग करें, जब भी आप लोग कॉल रिकॉर्डिंग करेंगे, ठीक है ना। इसको आप लोग डिसेबल भी रख सकते हैं, डिपेंड करता है आप लोग के ऊपर। सेकेंड ऑप्शन है ऑटो रिकॉर्डिंग का, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग इसको ऑन करेंगे नीचे के भी ऑप्शंस अवेलेबल मिल जाते हैं। ऑल नंबर पे कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, अनसेव नंबर, सेलेक्टेड नंबर, इन सब कैटेगरी वाइज आप लोग अपने फ़ोन में कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं। रिकॉर्डेड कॉल पे क्लिक करेंगे, आप लोग अपनी हिस्ट्री चेक कर सकते हैं कि भाई आज तक आपने कितनी कॉल रिकॉर्डिंग यहाँ पे किया है। सो उम्मीद करते हैं आप लोग को video no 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 एक चीज़ और बच गया है कि भाई मैनुअल तरीका। मैनुअल तरीके में क्या होगा कि मैनुअल तरीके में बेसिकली होगा क्या ना कि आप लोग जब भी किसी पर्टिकुलर इंसान को कॉल लगाते हैं उस टाइम पे जो इंटरफेस रहता है, जैसे ही वो कॉल रिसीव करेगा आप लोग को रेड बटन मिलता है ना, म्यूट कर सकते, कॉल कीपैड रख सकते, उसी स्क्रीन में आप लोग को ऊपर में थ्री डॉट्स मिलेंगे, उस पर क्लिक करके आप लोग वहाँ से भी कॉल रिकॉर्ड कर सकते हैं, ठीक है ना। तो ये दोनों तरीके, ऑटोमेटिक तरीका, मैनुअल तरीके से कॉल रिकॉर्डिंग आप लोग अपने Samsung A42 5G में कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद है। जय माता दी।